हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप रेलवे का टिकट जो है वो कैसे बुक कर सकते हैं और रेलवे की टिकट के अंदर क्या-क्या मेंशन होती है, क्या-क्या बात को आपको गौर करके रखना है, ध्यान रखना है, ताकि जब आप स्टेशन के पास में जाएं, स्टेशन के ऊपर जाएं तो आप अपने ही ट्रेन के ऊपर बैठ सकें। कई सारे ट्रेनें होती है, कई सारे प्लेटफॉर्म होते हैं, प्लेटफॉर्म में बहुत सारे ट्रेनें आते जाते रहते हैं दोस्तों, तो आपको अपने ही ट्रेन के ऊपर कैसे जा कर के बैठना है, ये सारी बातें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। दोस्तों देखिए, online टिकट यदि आप बुक करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में कई सारे ऐप है, जैसे IRCTC का ऐप है या फिर दोस्तों गूगल पे, फ़ोन पे, paytm या फिर where is my train app, कई सारे ऐप है जहां से जाकर के आप online टिकट को बुक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप ऑफलाइन बुक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने नज़दीकी रेलवे स्टेशन जाना होगा, वहाँ पे जाकर के काउंटर होंगे, उस काउंटर में जाकर के आपको ऑफलाइन टिकट बनवाना होगा। दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे हमारे सामने एक ऑफलाइन टिकट है। इस टिकट में सारा बात जो है वो मेंशन किया रहता है, सारा बात आपको लिखा रहता है, जिसकी सहायता से आप प्लेटफॉर्म पे जाने के बाद आप अपने ही गाड़ी में यानी अपने ट्रेन में जा कर के बैठ सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे देखिए, आप अगर देख पा रहे होंगे यहाँ पे पी एन आर नंबर, ठीक है, पी एन आर नंबर का मतलब होता है पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, ठीक है, पैसेंजर नेम रिकॉर्ड नंबर यहाँ पे मेंशन होता है, गाड़ी नंबर यानी train number, date, kilometre, adult, child. तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे आपका पी एन आर नंबर दे दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका पी एन आर नंबर छः सौ इकतीस तीन सौ अट्ठासी चार सौ सत्ताईस छः, ठीक है, यानी कि six three one three eight eight four two seven six, ये टेन डिजिट का पी एन आर नंबर होता है, पैसेंजर नेम रिकॉर्ड नंबर होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए गाड़ी नंबर, ठीक है, उन्नीस चार सौ चौदह, one nine four one four, तो ये गाड़ी नंबर है। देखिए कई सारे ट्रेनें आती हैं, सब ट्रेन का अपना अपना यूनिक नंबर होता है दोस्तों। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे उन्नीस चार सौ चौदह यानी वन नाइन फोर वन फोर यहाँ पे ट्रेन का नंबर है। इसी गाड़ी में जा कर के आपको बैठना है, ठीक है, जो नंबर यहाँ पे दिया रहता है उसी नंबर वाले गाड़ी में बैठना है, क्योंकि जब आप गाड़ी में बैठ रहे होंगे उसी समय कई सारियाँ, कई सारे रेल, रेल जो है, कई सारे ट्रेन जो है वहाँ पे आएंगी, तो आपको उसी ट्रेन के अंदर बैठना है जिस ट्रेन का नंबर यहाँ पे दिया रहता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे तिथि यानी डेट, देखिए 14 जनवरी 2023, तो जिस डेट के अंदर आप सफ़र करेंगे उस डेट को यहाँ पे मेंशन किया जाता है, लिखा जाता है। किलोमीटर कितना दूरी आपको तय करनी है तो तेरह सौ बासठ लिखा है, तो उसी तरह से आपका भी टिकट के अंदर डिस्टेंस दिया रहेगा। वयस्क यहाँ पे लिखा है, अडल्ट मतलब कितने लोगों का यह टिकट है, तो यहाँ पे देखिए एक लिखा हुआ है। चाइल्ड बच्चे कितने हैं तो भाई जीरो, तो देखिए यहाँ पे सब कुछ मेंशन किया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मेंशन किया जाएगा दोस्तों आपका, आप कौन सा मतलब आपका सफ़र कहाँ से कहाँ तक है, कहने का मतलब है कौन से स्टेशन से आप कौन से स्टेशन तक जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ आपका लिखा रहेगा जिस स्टेशन से आप छोड़ रहे हैं गाड़ी को और यहाँ पे जहाँ पहुँच रहे हैं, जैसे यहाँ बरकाकाना लिखा हुआ है, यहाँ पे रतलाम लिखा हुआ है, ठीक है। तो बरकाकाना मीन्स यहाँ से दोस्तों ट्रेन जो है वो छूट रही है और यहाँ पे आपको पहुँचा रही है, ठीक है। उसके बाद देखिए नीचे कोच लिखा रहता है, सीट लिखा रहता है, लिंग, आयु। इसके बाद ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान नहीं रखना है, बस यहाँ पे कोच देख लें। कोच माने देखिए दोस्तों, आप जब टिकट बुक करवाते हैं उस समय जो है वो आपको वहाँ पे कोच लिख देगा। कोच यानी जब आप ट्रेन को देखेंगे तो वहाँ पे एस वन लिखा रहता है, S two, S three, S four, इस टाइप से। यदि स्लीपर में आप बुक करवाएंगे, ठीक है। यदि आप एसी में बुक करवाएंगे तो A C one, A C two, A C three इस टाइप से लिखा रहता है। तो उसी को हम लोग कोच कहते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए चूँकि ये टिकट जो है वो कंफर्म नहीं है, इसलिए यहाँ पे आर एल डब्ल्यू एल बावन लिखा है, यानी वेटिंग लिस्ट में है, ठीक है। वहीं यदि आपका टिकट कंफर्म होगा तो यहाँ पे कौन सा कोच रहेगा, एस वन रहेगा, एस टू रहेगा, तो वो चीज़ यहाँ पे लिखा रहेगा। उसके बाद यदि टिकट आपका कंफर्म है तो सीट नंबर लिखा रहेगा, जैसे सीट नंबर एक, दो, तीन, चार कुछ भी मिल सकता है सीट नंबर आपको, ठीक है। यहाँ पे लिंग, सेक्स यानी कि आप मेल है फीमेल है, तो ये चीज़ लिखा रहेगा और आयु लिखा रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आ, सबसे मेन चीज़ आपको यही ध्यान रखना है कि आपको कौन सा कोच मिला है और कौन सा सीट नंबर मिला है। मान लीजिए कि आपको एस फोर कोच मिला है और सीट नंबर चार मिला है, तो आप जब प्लेटफॉर्म पे खड़ा होंगे तो वहाँ पे लाल बत्ती जलते रहता है, लाल बत्ती में एस फोर लिखा रहता है, आपको एस फोर के सामने खड़ा हो जाना है और अपना सीट नंबर को ढूंढ करके बैठ जाना है, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों ये सारा बात तो लिखा रहेगा। उसके बाद नीचे में आपका जो है वो ट्रेन का नाम लिखा रहेगा, जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है K O A A A D I A X P यानी कोलकाता अहमदाबाद एक्सप्रेस, ठीक है। उसी प्रकार से आप जब train ticket book करवाएंगे तो वहाँ पे भी ट्रेन का जो आ, नेम है वो दिखा रहेगा, ठीक है। तो भाई ट्रेन का नाम, ट्रेन का नंबर, ये दोनों बातों को देख लें। उसके बाद आपको कौन सा कोच मिला है और कौन सा सीट नंबर मिला है, ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं तीन चार। अगर इन सभी बातों को ध्यान रखते हैं तो आपको रेलवे के अंदर, ट्रेन के अंदर सफ़र करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों अगर रेल में सफ़र कर रहे हैं और कोई समस्या हो जाता है तो ऐसी स्थिति में हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है वन थ्री नाइन, ठीक है, एक सौ उनचालीस। इस नंबर की सहायता से आप अपनी सब, सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई समस्या रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।